Friends, welcome back to my channel Dental Maestro. तो आज हमारे वीडियो का टॉपिक है most commonly used syringe in dentistry. तो आज मैं आपको syringe के बारे में डिटेल में बताने वाली हूँ। तो हम डेंटल फील्ड में मोस्ट कॉमनली syringe कौन सी यूज़ करते हैं। यदि आपने मेरे चैनल पे अच्छे से गो थ्रू किया है तो आपको शायद पता हो कि मैंने ये डिस्पोजेबल syringe के बारे में आपको इसकी डिटेल, इसके पूरे पार्ट्स के बारे में पूरा एक बार बता रखा है। तो आज मैं आपको इस नॉन डिस्पोजेबल syringe के बारे में डिटेल करूंगी। तो, तो आइए एक बार हम जितनी भी syringe हम Dentistry में यूज़ करते हैं उनके नाम जान लेते हैं। सबसे पहले कैटेगरी आती है हमारी नॉन डिस्पोजेबल syringe, जिस, जिसमें कि सबसे पहली है breech loading metallic cartridge type aspirating syringe. Second number पे है breech loading plastic cartridge type aspirating syringe. Third number पे है breech loading metallic cartridge type self aspirating. Fourth है pressure syringe for periodontal ligament injection. Fifth one is jet injector. Next category है हमारी disposable syringe, then safety syringe, then computer control local anaesthetic delivery system. तो ये सारी मैंने आपको बता दिया कि हम कौन-कौन सी syringe Dentistry में यूज करते हैं। तो ये जो syringe है वो है breech loading metallic cartridge type aspirating syringe. कोई भी syringe basically किसी भी मेडिसिन को एडमिनिस्टर करने के लिए या फिर हमें कोई मेडिसिन जो है इंट्रावीनसली देनी है या फिर कहीं इरिगेशन करना है या फिर हमें कोई भी फ्लूइड या ब्लड आपको बॉडी से विड्रॉ करना है तो उस कंडीशन में हम ये syringe use करते हैं। सबसे पहले बात आती है इसके यूज़ की। तो हमें कहीं पर भी ब्लॉक देना होता है, लोकल इन्फिल्ट्रेट करना होता है या फिर हमें अपनी कैनाल में सोल्यूशन डालना होता है, उस कंडीशन में हम ये syringe use करते हैं। तो आइए बात करते हैं हम इसके पार्ट्स के बारे में। तो ये तो हमारी निडल हो गई। अभी मैं इसको रिमूव कर देती हूँ ताकि मैं अच्छे से आपको पार्ट्स बता पाऊँ। ये हमारी बेसिक syringe है जिसमें कि इसको हम बोलते हैं निडल एडेप्टर। ये जो हमारा, ये देखिए, ये जो है इसको हम बोलते हैं पिस्टन विद हार्पून। ये जो देखिए हार्पून की तरह पॉइंटेड, ठीक है, इसको हम बोलते हैं पिस्टन विद हार्पून। ये होता है syringe बैरल, ये होती है हमारी फिंगर ग्रिप, ये होता है हमारी थंब रिंग, ठीक है। तो ये हमारे पार्ट्स हो गए। और breech लोडिंग हम इसलिए बोलते हैं क्योंकि हम इसको साइड से यहीं से इस तरीके से लोड कर सकते हैं, तो इसको हम इसलिए breech लोडिंग बोलते हैं।
बेसिकली जो ये Syringe है ये chrome plated brass and stainless steel की बनी हुई है, तो ये रस्ट फ्री होती है। तो इसके एडवांटेजेस यही होते हैं कि एक तो इसमें हमें कार्ट्रेज कम्प्लीटली विजिबल होती है, पता रहता है कि हमें कितना अमाउंट डालना है, कितना इसमें लेफ्ट है, और हम इसको आराम से हैंड से एस्पिरेट कर सकते हैं। ऑटोक्लेवेबल है, आराम से इसको हम रीयूज़ कर सकते हैं, रस्ट रेजिस्टेंस है और long lasting with proper maintenance. हमने बहुत अच्छे से मेंटेन करके रखी हुई है, प्रॉपरली इसको स्टरलाइज करके रखा हुआ है, आराम से बहुत अच्छे से वर्क करती है। इसके डिसएडवांटेज बस ये है कि ये थोड़ी सी हैवी होती है, जैसे ये थोड़ी लाइट वेटेड है, ये हैवी होती है। और दूसरा एक ये भी होता है, यदि हमने इसको अच्छे से स्टरलाइज नहीं किया हुआ है और हमने इसको दो पेशेंट में लगातार यूज़ कर लिया तो उसमें इन्फेक्शन होने के चांसेस हो जाते हैं कि क्रॉस इन्फेक्शन लग जाता है। या फिर एक डिसएडवांटेज और ये भी है कि यदि कोई भी स्मॉल ऑपरेटर है, मीन्स कोई ऑपरेटर जिसका हाथ छोटा है और वो अच्छे से इसको नहीं कर पा रहा, तो उस कंडीशन में भी थोड़ी प्रॉब्लम आती है। तो यही इसके डिसएडवांटेज। ये तो रहे हमारे Syringe के पार्ट्स। अब मैं आपको निडल का बताती हूँ, है ना। ये हमारी निडल है जो कि इस Syringe में लगती है। इसको यदि मैं निकालती हूँ तो आगे आप देख सकते हैं ये इस तरीके से स्लैंट है, इसको हम वेबल बोलते हैं, ठीक है। और ये हमारा निडल का शाफ्ट हो गया और ये हमारा हब हो गया, ठीक है। और ये हो गया हमारा Syringe अडेप्टर और ये हो गया कार्ट्रेज पेनिट्रेशन एंड। जब हम इसको सबको असेंबल करेंगे तब मैं आपको बताऊंगी कि तो कैसे ये असेंबल्ड हुई। तो इसमें क्या है, लार्ज निडल, शॉर्ट निडल आती हैं, अलग-अलग गेज आते हैं। तो गेज का मैं आपको बताती हूँ क्या होता है कि जितना ज़्यादा नंबर होगा निडल का, उसका ल्यूमन उतना स्मॉल होगा। मीन्स थर्टी गेज निडल है तो उसका ल्यूमन छोटा होगा, थर्टी वन है तो उसका और छोटा होगा, मतलब छोटा गेज होगा तो उसका जो ल्यूमन है वो बड़ा होगा, मीन्स थोड़ा मोटा होगा। तो ये जो हमारी निडल है इसका यहाँ पर देखिए, आप देख सकते हैं जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है थर्टी गेज, ठीक है। तो ये जो है निडल हमारी थर्टी गेज है, स्टेराइल निडल रहती है ये अच्छे से क्लोज। वो तो मैं अभी आपको ऐसे दिखा रही हूँ, तो इसको मैंने ओपन किया हुआ है, अदरवाइज एक कैप यहाँ होती है और एक कैप यहाँ होती है। Syringe हो गई हमारी, निडल हो गई। अब बात करते हैं हम कार्ट्रेज की। तो ये हमारी कार्ट्रेज है, one point eight M L pre filled cartridge, ठीक है। ये हम यूज करते हैं इसमें एल ए सोल्यूशन। तो अब इसके चार पार्ट्स होते हैं बेसिकली, सिलेंड्रिकल ग्लास ट्यूब है ना, ये ग्लास ट्यूब हो गई, यहाँ पर ये स्टॉपर हो गया, इसको हम सिलिकॉन रबर प्लंजर भी बोलते हैं। ये हो गया हमारा एल्यूमिनियम कैप, ये हो गया इसका डायफ्राम रबर, यहाँ से ये हमारा डायफ्राम, ये हो गया नेक, ठीक है। अब हम इसको लोड कैसे करते हैं, इसको हम क्या करते हैं, इसको जो हार्पून है इसको हम बैक पुल कर लेंगे और इसको इस तरीके से लगा देंगे इसमें।
इसको इस तरीके से लगा देंगे, ये लग गई, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, जो निडल मैंने आपको ये बताया, जो ये डायफ्राम पेनिट्रेटिंग एंड है, इसको हम इस तरीके से पेनिट्रेट करके इसको निडल अडेप्टर को इस तरीके से कर देंगे। तो ये हमारी कार्ट्रेज जो है वो लोड हो चुकी है, हम आराम से इसको यूज़ कर सकते हैं। आप देख सकते हैं बहुत ही हैंडी, बहुत ही अच्छे से इसका यूज़ होता है। I just hope कि आपको Syringe के बारे में, इसको असेंबल करना, कार्ट्रेज के बारे में, निडल के बारे में, सारे पार्ट्स के बारे में पता चल गया होगा। आप फिर भी कोई क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में मैसेज ड्रॉप कर सकते हैं। Thank you for watching my video and don't forget to like, subscribe and share. Bye bye, take care.